हे गाइस, अगर आपके पास एक कार है तो आपको भाई किन किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए सर्दियों के अंदर। ये भाई लोग ध्यान नहीं देते इस चीज़ पर, जब फिर सर्दियाँ आ जाती है तो भाई बहुत ज़्यादा उन्हें दिक्कतों का सामना करना पड़ जाता है। तो सबसे पहले क्या है वो दो तीन चीज़ें जिनको आपको ध्यान रखना चाहिए अगर आपके पास कार है और सर्दियां आ गई है तो। सबसे पहले बात करते हैं नंबर वन की। तो सबसे पहले भाई आपके कार के अंदर अगर एसी है तो आपको ध्यान रखना चाहिए, नहीं है तो भाई आप शीशे वगैरह डाउन रखा करो, फॉग वगैरह शीशे पे नहीं जमेगी। अगर नहीं है तो आपको ध्यान रखना है, देखो कार अपनी ऑन रखनी है, जैसे मेरी कार ऑन है, एसी आपको ऑन कर देना है। एसी ऑन होने के बाद आपको क्या करना है, आपको एक या दो पे भाई एसी रखना है और आपको डीफॉगर है इस पे आपको लगा देना है। यहाँ से क्या होता है, यहाँ से हवा निकलती है, अगर आपके कार के यहाँ पे धुंध जम जाती है तो भाई उस चीज़ को ये यहाँ से हटा देगा, यानी ये डीफॉग के जो भी फॉग जम रही है उसको हटा देगा। यहाँ से एयर आनी चालू हो जाएगी एसी की और ये फॉग हट जाएगी। और नंबर दो पे कौन सी है जो चीज़ें आपको ध्यान रखनी चाहिए, नंबर दो पे आपकी कार के अंदर होनी चाहिए हजार लाइट ऑन, जो कि आपकी कार के चारों इंडिकेटर भाई ऑन होने चाहिए जब भी फॉग होती है। आपको पता है सर्दियों में भाई इंडिकेटर का बहुत बड़ा काम, बहुत बड़ा रोल होता है। अगर आपके पास हजार लाइट में कोई दिक्कत है, इंडिकेटर वर्क नहीं करे तो भाई काम करा लो, नहीं तो भाई दिक्कतें बढ़ जाएंगी, क्योंकि रात और फॉग में भाई बिल्कुल नहीं दिखता है, तो इसलिए आपको ये करा लेना है। तीसरी सबसे बड़ी चीज़ है जो आपको ध्यान रखनी है आपकी कार के अंदर, ये चीज़ें भाई करा ही लेना, नहीं तो भाई बहुत दिक्कतें हो जाएंगी। हवाबाजी का कोई मतलब नहीं है भाई इसमें। लोग अक्सर क्या करते हैं हवाबाजी में भाई ये एलईडी लगवा लेते हैं, कार की जो हेडलाइट्स हैं इनमें एलईडी फिट करवा लेते हैं और उस वजह से दिक्कतें वहीं पे सबसे बड़ी शुरू हो जाती है। तो आपको भाई एलईडी अगर लगा भी रखी है कार के अंदर तो भाई येलो टेप लगा लेना, नहीं तो आप नॉर्मल ही अपनी कार की हेडलाइट्स हैं उनमें येलो टेप का यूज़ कर लेना, दिक्कतें सॉल्व हो जाएंगी। यानी जो भी है फॉग है वाइट होता है और एलईडी भी वाइट है तो भाई वो बिल्कुल नहीं दिख पाता अगर कोई भी सामने से आ रहा है, तो ये आप ध्यान रख लेना। एलईडी है तो भाई उनको येलो टेप करवा लो। अगर आपके पास ये भी है नॉर्मल हेडलाइट्स हैं तो इनको भी येलो टेप करा सकते हो, बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलता है इस चीज़ से। तो ये दो तीन चीज़ें थी जो आपको ध्यान रखनी है सर्दियों के अंदर। आपकी कार की भाई जो भी दिक्कतें हैं, आपके कार के एक्सीडेंट होने की जो समस्याएं हैं वो सॉल्व हो जाएंगी 99% तक। ये वीडियो अच्छे लगे तो लाइक कर देना। अगर आपका कोई और सुझाव हो, कोई और पॉइंट्स है जो मेरे से छूट गए हो तो आप कमेंट करके बता सकते हो, या कोई और वीडियो से रिलेटेड आपको कुछ पूछना हो, कुछ जानना हो तो वो भी आप कमेंट कर सकते हो। मिलेंगे गाइज नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप इस यूट्यूब चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। ओके, टाटा, बाय बाय, जय हिंद।